डी सेंटर शो मुंबई से मैं हूपूजा भारदवाज और मैं इस वक्त मौझूद हूँ मुंबई के दादर इलाके में स्थित शिवाजी पार्क में और मेरे पीछे आप ये बड़ा मंच देख सकते हैं जिस पर आज सब की नजरे थी क्योंकि गुड़ी पाडवा रैली थी यहाँ पर महराज नव्मान सेना की ओर से लग रहा था कि राज ठाकरे अपनी भूमिका यहाँ पर साफ करेंगे लोग सबाचुनावों को लेकर जिस तरह समिशा से उनकी मुलाकात हुई थी लग रहा था इंडिये में शामिल होंगे कहा ये भी जा रहा था कि उन्हें दो स बिना शर्त ये समर्थन है क्या कुछ कहा अपनी उन्होंने इस बड़ी सभा में सुनील सिंग बता रहे हैं आखिरकार वही हुआ जिसके क्यों मीद थी एमिनेस प्रभूख राज ठाकरे ने महायुति को इस लोग सबाचुनाव में समर्थन दे दिया और यह कहते हुए रिया कि मैं बीजेपी एंसेपी अजित पवार और एकनाश शिंदे सिवसेना का समर्थन कर रहा हूं लेकिन न ही नेते तो नहीं मिला तो आगे जाके और अजकता फैल सकती है और जो नौजवान हैं उनके लिए शिक्षा रोजगार और बाकी जो सुविधाएं अगर कोई दे सकता है तो बकल राज ठाकड़े वो नरेंदमोदी ही दे सकते हैं इसलिए उन्होंने यह फैसला लिया है औ लेकिन यह जरूर कहा कि अपने समर्थों को कि विधान सभा के चुनाओं के लिए तैयार रही है याने कि आज जो समर्थन दे रहे हैं उसके पीछे कहिन कहिन विधान सभा में उन्हें मदद मिलेगी एक संकेत जरूर उन्होंने दे दिया है और उन्होंने कहा कि तैयार रह करने हुए यह बोलने के दौरान की किसी से मिले जाओ तो यह कुछ भी अपने मन से कल्पना करके कहानी बना देते हैं और पीछह की कई और होती है और ये दोकती मिलना कोई में कोरी बुराही ऐह वह भी थे क्यों गए थे यह इन्होंने सिल्सलेवार तरीके से समझाया क्योंकि जो राज के मुख्यमंत्री हैं एक नाशिंदे वह जब वह भी जब इनसे मिला करते थे तब कहते थे हम सब तोरपर उन्हें नहीं कहा कि जो भी बाते हुई है अमीच साह और मेरे बीच वह सिर्फ मुझे पता है लेकि मीडिया कुछ भी चला रही है इसके रहा राज ठाकरे नहीं यह भी साफ कर दिया कि वह किसी भी पार्टी से मर्ज करने नहीं जा रहे हैं जैसे कि एक खबर चली थ में काम कभी नहीं करेंगे इसी बाला साहफ ठाकरे के नहीं उन्हें काम किया है और अब यह बात करते हैं महराश्ट्र के विपक्षी गठबंदन महाविकास अगारी की जिन्होंने 23 बैठकों के बाद दिल्ली में आला कमान के साथ हुई मुलाकात के बाद आखिरकार सीटो के लिए वो अड़ी हुई थी, फ्रेंडली फाइट की बात कर रही थी, उन सीटों की कुर्बानी कॉंग्रस ने क्यूं दे दी, आई आपको दिखाते हैं मुंबई से रौनक कुकड़ी की स्रिपोर्ट में लोकसभा सीटों को लेकर महाविकास अगारी में चल रही रार खत्म हुई कई दौर की बैठकों के बाद आखिरकार मुंबई में एक बड़ी जॉइन प्रेस कॉंफरेंस में सीटों के बटवारे का एलान हुआ 21 सीटें शिवसेना उधवठा करे 17 सीटें कॉंग्रेस और 10 सीटें एंसीपी शरतपवार गुट के खाते में गई हैं हमने ये सीट बटवारा जीतने के उद्देश्य से किया है अब जनता फैसला करेगी इस लिस्ट को देखें तो मालूम पड़ता है कॉंग्रेस के हाथ कुछ नहीं लगा सांगली भिवंडी और दक्षन मध्य मुंबई जैसी सीटों में से एक भी सीट नहीं मिली जबकि कॉंग्रेस ने इन पर फ्रेंडली फाइट का ओफर तक किया था कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने एन्डी टीवी से बाचीत में कहा बगावत नहीं होने देंगे नारा जी हमारे कारेकरतों नेताओं में है उनको समझाय जाएगा देमाकरसी जो हमारे देश की खत्रे में लाई है एक तानाशा जो देश की प्रदान मंत्रिय है उनने और इस देमाकरसी को बच्चाना लोगतांदरिक बच्चाना को बच्चाना हमारा दाइत तो बनता है पिछले 30 सालों बे कॉंग्रेस पार्टी उत्तर मुंबई के सीट पर केवल दो बार ही चुनाव जीत सकी है शिवसेना और बीजेपी के पुराने गडबंदन में शिवसेना के खाते में इस सीट कभी ने गई लेकिन बीजेपी का यहाँ पर जो जमीनी संगठा ने बहुत जादा मजबूत माना जाता है इसलिए केंद्रिय मंत्री यूज गोयल को पार्टी ने यहां से मैदान में उतारा है लेकिन महाविकास आगाडी के गडबंदन में कॉंग्रेस के खाते में सीट तो गई है लेकिन अब तक उसे प्रत्याशी यहाँ पर नहीं मिल सका है सांगली सीट है, सांगली सीट में आज उन्होंने उतारापर जी ने एक कैंडिडेट एक पहलवान को उतार दिया है सीट बटवारे के बाद कॉंग्रेस में नाराजगी भी सामने आई है कॉंग्रेस के कही निता नाराज बताए जा रहे हैं जिसमें मुंबई कॉंग्रेस की अध्यक्ष वर्षा गायकवार भी शामिल है दूसरी तरफ विशाल पाटिल है जो कि सांगली सीट को लेकर लगातार मांग कर रहे थे अब वो भी अन्रीचेबल बताए जा रहे है महविकास अगाडी की प्रेस कॉंफरेंस में भी मुंबई कॉंग्रेस की अध्यक्ष वर्षा गायकवार नहीं पहुंची वर्षा गायकवार अपने दिव्यांगत पिता एकनाथ गायकवार की मुंबई दक्षिन मध्य सीट से लड़ना चाहती थी मगर वो सीट उद्धव ठाकर गुट को दे दी गए इस सीट से अनिल देशाई उमेदवार है सीट शेरिंग फॉर्मला सामने आने के बाद कॉंग्रेस नेताओं की नाराजगी पर महराष्ट कॉंग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि सारे फैसले आला कमान से बात करके लिए गए हैं ये कॉंप्रमाइज कहते हूँ कोई कॉंप्रमाइज नहीं है आकरी देश के सविधान से कोई बड़ा नहीं है देश की लोक्षाई से कोई बड़ा नहीं है जो हमारे आईकमान का आदेश है उसका पालन हमारा सभी कारे करता और हमारे निता करें कोई नाराजगी नहीं है कोई मतभेद नहीं सब ठीक है कहते हैं बड़ा दिल रखकर समझोते पर पहुंचा गया है पर ये समझ से परे है कि टूटी हुई शिवसेना और टूटी हुई NCP के सामने सबसे पुरानी पार्टी कैसे तूट गई अपनी परंपरागत सीटों पर भी कैसे समझोता कर गई कॉंग्रेस की इस कुर्बानी को कैसे समझें पिछले दो कॉंग्रेस का परफ़र्मेंस महराष्ट में 001 पिछले बड़े दिल दो चुनाओं के बाद उसको एक सीट मिली है चंदरपुर की वो भी उसके कैंडिडेट रहे नहीं और उनकी मृत्य हो गई समय से पहले तो कॉंग्रेस कमजोर रही है और वो शुर्शनल ने शायद वही पार्ट एसर्ट करके अपनी बात मनवाली है कॉंग्रेस अला कमाद से राजे की 48 सीटों पर 19 एप्रेल से 20 मई के बीच पांक चरणों में लोगसभाद चुनाव होंगे महाविकास अगाडी की सीटों पर असी गाडी तो फिलहाल इस चकर व्यू से आगे निकली है पर उमीदवारों की जीत को सुनुशित करने के लिए बिना नराजगी से भरे स्पीड ब्रेकर से अटके किस स्पीड से दोड़ेगी देखना दिल्चस्ट होगा मुंबई से बियरो रिपोर्ट एंडी टीवी इंडिया दिली के तिहार जेल में बन दिली के मुखे मंतरी अर्विन केजरिवाल को दिली हाई कोट से बड़ा जटका लगा है अदालत ने एडी द्वारा की गई इस गिरफतारी को सही ठहराया है हमारे सहीयोगी शरत शर्मा आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में कि आखिर किन बातों को आधार बनाते हुए केजरिवाल की याचिका खारिज की गई अरविन केजरिवाल को अभी जेल में ही रहना होगा अपनी गिरफतारी को गैर कानूरी बताने वाली केजरिवाल की अरजी दिल्ली हाई कोट ने खारिज कर दी यही नहीं अदालत ने केजरिवाल की याचिका खारिज करने के जो आधार बताए या टिपणी की वो केजरिवाल ही नहीं पूरी आमादी पार्टी के लिए चिंता की बात है अधारत ने कहा E.D. के पास गिरफतारी का परियाप्त आधार है E.D. ने कहा कि पैसो का इस्तमाल गोवा कैंपेन में हुआ E.D. ने आपके गोवा उमीदवार का बयान दिखाया E.D. ने हवारा डीलर का बयान दिखाया हम नाम सारजनिक नहीं कर रहे ये एक चेंद दिखाता है E.D. का दावा है कि या चिका करता पूरे मामले में शामिल है केजरिवाल की गिरफतारी कानून का उलंगन नहीं है मुक्यमंत्री के लिए अलग कानून नहीं हो सकता आमादी पार्टी का कहना है कि पूरा केस केवल आरोपी से सरकारी गवाब बनने वाले लोगों के बयान पर आधारित है जो बयान दरा धमका कर और मार पीट कर लिए गए माननी उच्च नहायले का फैसला अर्विन केजरिवाल जी के मामले में आया है लेकिन जैसा पिछले कई दिनों से लगातार मैं कह रहा हूं मैं फिर उस बात को दोहरा रहा हूं पूरी मजबूती के साथ और जिम्मेदारी के साथ कि ये पूरा का पूरा मामला भारत की राजनीती में आजादी के बात से लेके सबसे बड़ा राजनीतिक सड़यंत्र है हाई कोट के आदेश और टिपणियों ने बीजेपी को केजरिवाल को घेरने का मौका दिया हम ये बात साफ कहना चाहते हैं कि इंडिया अगेंस करप्षन की अन्ना क्रांती से शुरुआ हुआ अंदोलन आज के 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 में तबदील हो गया है यानि केजरी करप्षन क्रांती में तबदील हो गया है एक दशक के अंदर इतना बड़ा पराभाव संभावता भारत की राजनीत में कभी देखने को नहीं मिला होगा अर्विन केजरिवाल को एडी ने 21 मार्च को दिल्ली शराब नीती मामले में उनके घर से गिरफतार किया था एक अपरेल से केजरिवाल पिहार जेन में बंध हैं आमाधी पार्टी दिल्ली हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती देगी अब जब तक सुप्रीम कोड से कुछ अलग आदेश ना आ जाए या फिर कुछ ऐसा आदेश ना आजाए जो आमाधी पार्टी अर्विंकेज जीवाल के पक्ष में जा रहा हो तब तक दिल्ली हाई कोट का आज का आदेश अर्विन केज़िवाल और आमाधी पार्टी के लिए चिंता का सबब बना रहेगा आमाधी पार्टी या अर्विन केज़िवाल के लिए फिलहाल खुश होने वाली बात या थोड़ी सी राहत वाली बात यही हो सकती है कि संजय सिंग की जमानत्याचिका पर जब दिल्ली हाई कोट ने सुनवाई की थी और यही जज उस सुनवाई को कर रही थी तो उन्होंने करी टिपपनी करते हुए संजय सिंग की जमानत्याचिका खारिज कर दी थी लेकिन जब सुप्रीम कोट में जवाज़जगा पहुँची तो E.D. के तरफ से बहस शुरू भी नहीं हो पाई और संजय सिंग को जमानत मिल गई दिली से अपने कैमरा से योगी पवन कुमार तिवारी के साथ मैं शरच शर्मा एनिटी में लिया बंगलूरू के लोगों ने घरों को बनाने के लिए जीलों को नुकसान पहुंचाया तो सरकार ने कोई रागी यानि मडवा जवार और तही मिलाकर तैयार की गई थंड़ाई से बैंगलूरू में गर्मी से हर कोई परेशान है इस मौसम में 63 साल के सेलवा की दुकान चलने के लिए गर्मी से इस्थानिये लोग भले ही परेशान हों लेकिन जर्मनी से आए ये सेलानी काफी खुश है उन्हें ये गर्मी रास आ रही है मुझे गर्मी बहुत अच्छी लग रही है, मैं जर्मेनी में रहती हूँ, ऐसे में इतना तेज सूरज देखना मुझे अच्छा लग रहा है, मैं पानी की बोतल अपने साथ लेकर चल रही हूँ सिर्फ बैंगलूरू शहर में ही नहीं, बलकि उत्तर करनाटका के ज्यादतर इलाखों में गर्मी का गहर जारी है, यहां पारा 40 डिग्री को पार कर गया है टेंपरेचर इसलिए बढ़ रहा है क्योंके हीट सिंग खतम हो गया है, हीट सिंग का मतलब है ग्रीन बेल्ट और वाटर बॉडिज दोनों गायब हो गए है, पिछले पाच दशकों में हमने 88 फीजदी ग्रीन कवर और 89 फीजदी वाटर बॉडिज खो दिये है छीलों पर अतिकर्मन से पानी के श्रोग कम हुए, वहीं पेरों की कटाई की वज़े से ग्रीन बेल्ट खत्म हुआ है और ऐसे में गर्मी इस शहर में तेजी से पढ़ रही है, जिसके लिए हम फुद जिम्मेदार है बैंगलूरू से निहाल किद्वाई, इंडी टीवी, इंडिया